तो दोस्तों आज का दिन है संडे का और कई दिनों के बाद आज मैं Q&A वीडियो बना रहा हूँ काफी important सवाल है जिसके बारे में मैं आपको चाहता हूँ कि उसके answer दूँ और आप सभी की problem solve हो सके अपसद खालिद जी का कहना है कि camera के अंदर पानी चला गया है क्या किया जाया देखिए camera के अंदर पानी चला जाना इसका मतलब आपका camera या तो बहुत पुराना है या फिर आपके branded camera नहीं है क्योंकि मैंने अब तक अपने life में ही vision के नहीं देखे हैं CP plus के नहीं देखे हैं इन सभी के अंदर पानी चला जाए क्योंकि यह IP65, IP66 अब आ रहे हैं और अब लेटेस तो IP67 रेटिंग आ रहे हैं तो इन सभी में पानी अंदर नहीं जा सकता अब इसमें ही vision में एक मेरे कहानी होई थी बट वो ही vision के जो ADI वाला जो brand था उसने ही vision के उस camera को बनाया था त तो इसके लिए आपको एक मात्र तरीका तो यही है कि अगर warranty में है तो company में दे दे अगर warranty में नहीं है तो आप camera के screws वगरे को open कर लिजे और उसे थोड़े देर धूप में रख दीजे आपका काम हो जाएगा बहुत hard धूपने बट आपको धूप में रखना होगा sunlight में उसकीजे moisture को खत्म करने के लिए और दोसरा कोई तरीका नहीं है फिला तो इन तरीके से आप इसे solve कर सकते हैं बट मैं हमेसा आपको requirement करूँगा कि आप IP66 और IP67 वाले कैमरे को ही यूज करें मोहन सिंग जी का कहना है कि इस्विज वाइफाइ कैमरा NVR से कितने distance से यह जो है कवर करता है यान कैश करता है देखिए वाइफाइ कैमरा और NVR में आपको बार बार मैंने आपको बता है कि obstacle जितने आते हैं उससे ज़्यादा परिसानी होती है connection में तो अगर मानके चलिए कि आपका जो NVR वो कह रहा है कि हम 100 मीटर तक कवर कर लेते हैं तो आप उसको लग recommended है जहां पर obstacle बिल्कुली कम आते हैं पॉल्स नहीं लगा है पार्ट बाई पार्ट सब ऑफिस बना हुआ केविन बगरे बने हुए लकड़ी के प्लाय वगरे के तो वहां पर दिकत आपको नहीं आती बट अगर obstacle काफी जादा है तो यह अभी तक recommended नहीं है इसलिए यह अगर चोर कैमरे को चोरी करके ले जाए अगर चोर कैमरे को चोरी करके ले जाए तो क्या तरीका क्या वो पता कर सकते हैं तो इसका तो आंसर मैं मैं बिल्कुल अलग तरीके से देना चाहूंगा क्योंकि अगर कैमरे को चोरी किया है कोई और कैमरा में IMEI नंबर नहीं होता आप केमरे को खोल लेता है या फिर डेमेज कर देता है उसे कोई वाच ने कर रहा है तो अगर उसका चैरा आपके पास आया ने तो बहुत मुस्किल हो जाता है या पता करना कि अगला बंदा कौन है केमरे को पता करना कि कैमरा किस ने लिया है तो बहुत मुस्किल है इसके लिए फिलाल कोई सट्य कुपाय तो नहीं आया है कैमरा लगाने के पहले ही आपको ऐसे दियान देने होगी इस पर मैं एक डिटेल वीडियो बना दूँगा ताकि आपको इन फ्यूचर ऐसी गलतिया न मैंने कल का वीडियो मैंने बनाया है आप उसे देख लीजिएगा बिल्कुल सिंपल प्रॉसेस और मुझे मेल तो आए एक से डेड़ मिनिट के अंदर ही मेल आए तो उस तरीके को प्रॉसेस को आप फॉलो कीजिए बिल्कुल से मेल आएंगे कहीं कोई शूर नहीं है तरीक कि यहां पर मैंने आपको बताया था कि जब भी आप फर्मवेर अप्ग्रेड करना चाहते हैं तो सिंपल तरीका फिलहाल आपके लिए है कि आप अपने से ओवर स्मार्ट नहीं बने अपने आपको उस्तायद नहीं समझे तो वो आपके लिए बढ़िया अगर आप मालते कि इस वेबसाइट से आपने डाउनलोड कर लिया और डाउनलोड करके आप अपग्रेड करना चाहरें तो दिक्कते आ सकती इसके लिए सबसे सटिक उपाय जो मैंने बार बार आपको बताया कि आप डिवियार के मेंटनेस पेज में जाए जहां पर डिवियार का सीरियल नंब और मॉडल नंबर फॉर्मवेर को वर्शन भी लिखा रहता है उस वर्शन को आप स्नैप लेजिए और उसे मेल किजी सपोर्ट एड़ प्रमाहिक विजन डॉट कॉम पर और उनको कहिए कि मुझे फॉर्मवेर अपग्रेड करना है या आई नीड लेटेस्ट फॉर्मवेर उस मॉडल को आप जो है लिखिए और उसके स्नैप सोट भी आप भेजिए तो कंपनी को पता चल जाएगा कि आपका कौन सा मॉडल नंबर है आपके डिवियर या एन वियर या आई पी कैमरे में अभी कौन सा फॉर्मवेर चल रहा है जो फॉर्मवेर चल रहा है उससे जाएगे जो रिकमेंड करेगे वो आपके उस डिवियर और आपी कैमरे के हिसाब से सूटेबल होगा तो वहाँ पर गलती होने के चांसे बिल्कुल नहीं होते हैं इन तरीकों को ही अगर आप अपनाते हैं तो फॉर्मवेर में कोई इश्यू नहीं आएगा फॉर्मवेर अ